हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग। आज सिर्फ हम मार्केट से आने वाली कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स को देखेंगे। कल का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लेना। कल हमने सीखा था कि किस तरीके से आप Shiba का जीजा जैसा कॉइन बना सकते हो, मतलब कि मीम टोकन्स किस तरीके से आप खुद बना सकते हो। काफी इजी तरीके से मैंने तीन मेथड आपको बताए थे, तो जाके कल का वीडियो देख लेना। और अब तक आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो मस्ट टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, बिकॉज कुछ ही दिन बचे हैं, चार पांच दिन ही पड़े हैं एफओएमसी मीटिंग के। उससे पहले अगर कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आती है सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर दूंगा, सो ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Let's start the video. Bitcoin की बात करें तो bitcoin में कल एक अपसाइड मूवमेंट हमें देखने को मिल गया था। कल मैंने आपको कहा था कि देखो इस समय मैं शॉर्ट के लिए श्योर नहीं हूं, क्योंकि यहां पर वेल्स एक्टिविटी हमें देखने को मिल सकती है और यहां पर कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिला कि बीटीसी अभी 17,200 के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहां पर अगर कल रात को आप सतर्क रहे होंगे तो लगभग 12 बजे के आसपास काफी बड़ी अनयूजुअल बाइंग एक्टिविटी हमें देखने को मिली, जिसकी वजह से बीटीसी की प्राइस में हमें थोड़ा बहुत पंप देखने को मिला और बीटीसी ने 17,000 का लेवल अभी आ, ब्रेक करके 17,200 के आसपास ट्रेड करा है। फिर से सिंपल सी बात कहूंगा कि अभी हाल फिलहाल कोई जबरदस्ती ट्रेड करने का मतलब नहीं है, ये एरिया शॉर्ट का है। इसके अलावा अगर वापस से ये 17,000 के आसपास आए रिटेस्ट करने तो ये ट्रेंड लाइन इसको सपोर्ट मिल जाएगी, जहां से आप हल्का फुल्का लॉन्ग मार सकते हो। टेलीग्राम पर मैं आपको इसके बारे में अपडेट भी कर दूंगा। चलते हैं मेन इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। लगभग एक घंटे पहले wazirx के ट्विटर हैंडल से एक announcement आया कि भैया प्रूफ ऑफ रिजर्व का ये अपडेट दे रहे हैं। यहां पर इनका एग्जैक्टली ट्वीट क्या था वो मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूं। Update on proof of reserve, WazirX will soon be sharing the proof of reserve. Currently, the team is working with a third party vendor and helping them with the audit. Rest assured your funds are safe with us. तो बेसिकली इन्होंने वही बात कही जो कि कॉइन स्विच कुबेर ने पहले भी कही थी। अब देखो इस announcement में दो कमियां थी। पहली चीज इन्होंने ये कहा कि थर्ड पार्टी वेंडर या फिर थर्ड पार्टी जो ऑडिट रिपोर्ट आती है वो ये शेयर करेंगे। अब इसमें देखो इनको जो वॉलेट एड्रेस है ना वो भी पब्लिक करना चाहिए, जिससे कि लोग जाके भी चेक कर सके कि भैया हाँ इनका ये पब्लिक एड्रेस है और ये फंड वगैरह जो है वो सेफ्टी के साथ रखा हुआ है। अगली बात, लाइबिलिटीज का इन्होंने कोई जिक्र नहीं किया कि लाइबिलिटीज की भी डिटेल इनको देनी चाहिए। और जब तक ये अपना वॉलेट एड्रेस पब्लिक नहीं करेंगे, साथ ही में लाइबिलिटीज का कुछ डिटेल शेयर नहीं करेंगे, लोग इनके ऊपर इसी तरीके से सवाल उठाते रहेंगे कि भैया थर्ड पार्टी ऑडिट से ही काम नहीं चलने वाला है। समझ रहे हो आप? तो थर्ड पार्टी, और क्योंकि हमने पहले भी देखा है कि भैया जो थर्ड पार्टी ऑडिट की रिपोर्ट्स आती है ना, जैसे आपने देखा होगा कि गेट डॉट आई ओ और कुकॉइन के ऊपर एलिगेशन वगैरह लगे थे, समझ में आ रहे हो? तो इनके ऊपर भी इस तरीके से सवाल उठाए जा सकते हैं। तो इनका ट्वीट कहीं ना कहीं एक सकारात्मक तरीके से हमने लिया है, लेकिन इनको पूरी तरीके से हमें एश्योर करना चाहिए पूरी तरीके से, इनको साफ साफ अपनी ट्रांसपेरेंसी दिखानी चाहिए कि हाँ देखो ये रहा पब्लिक एड्रेस, ये रही हमारी लाइबिलिटीज रिपोर्ट या फिर डिटेल्स। तो इससे लोगों का ट्रस्ट बढ़ेगा और कहीं ना कहीं आप भी समझते हो कि भैया वज़ीरएक्स जो है टॉप एक्सचेंज की लिस्ट में आता है, या फिर आप कह सकते हो कि ये इंडिया का कहीं ना कहीं टॉप एक्सचेंज एक समय था, ठीक है। अब तो इनके ऊपर बहुत सारे सवाल उठते हैं, तो मेरा ये मानना है कि शायद इनको जल्द ही शेयर करना चाहिए, वरना भैया लोग इनको ट्विटर पे बहुत पेल देंगे ढंग से ही। और एक announcement मेरे चैनल की तरफ से मैं दे रहा हूं, मैं अपना ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ला रहा हूं और ऑफिशियल ट्विटर, ये तो सिर्फ टाइम पास के लिए मैं थोड़ा सा देख लेता हूं। ऑफिशियल ट्विटर हैंडल हमारा जल्दी लॉन्च होने वाला है। आई होप उसको थोड़ा सा आप सपोर्ट करोगे, दो तीन हजार तो कम से कम फॉलो कर ही लेना, जिससे कि मैं भी आपकी प्रॉब्लम्स एक्सचेंजों से या फिर और भी किसी प्लेटफॉर्म से पूछ सकूं। अगली अपडेट की तरफ बात करते हैं जो कि है कॉइन बेस। किसी परिचय का मोहताज नहीं है। कॉइन बेस ने अपने ट्विटर हैंडल से एक announcement करी। announcement क्या थी? Switch to a trusted stable coin. Basically इन्होंने ये कहा है कि अगर आप कॉइन बेस एक्सचेंज के यूजर हो और आपका फंड यूएसडीटी के अंदर है तो आपको उसको यूएसडीसी में कन्वर्ट कर लेना चाहिए और इसमें जीरो फीस लगेगी, ठीक है। तो इन्होंने ये announcement करा। बेसिकली ये कह रहे हैं कि भैया आपको सेफ स्टेबल कॉइन को सेलेक्ट करना चाहिए और इस तरीके के announcement से तो यही पता लग रहा है कि ये बोल रहे हैं कि टेथर जो है, यूएसडीटी जो है वो सेफ नहीं है, क्योंकि इनके पीछे की जो कंपनी है उनकी तरफ से जितने भी अभी तक ऑडिट शेयर करे गए हैं, इसके अलावा इनके पास रिजर्व में कितना फंड है, इसके अलावा ये किस तरीके से डॉलर पैक्ड होते हैं, तमाम तरीके के इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन जो यूएसडीटी के पीछे की कंपनी है, पेरेंट कंपनी जो है, उन्होंने पहले भी बहुत बार इन सभी एलिगेशंस के ऊपर वार करा है और अपने बारे में काफी चीजें कही हैं, ठीक है। तो यहां पर बेसिकली ये जो announcement आ रहा है ना, वो यूएसडीटी के ऊपर वापस से एक फंड क्रिएट कर सकता है और यूएसडीटी को लेकर फिर से मार्केट में थोड़ा बहुत फंड फैल सकता है। लेकिन देखो हाल फिलहाल तो यूएसडीटी इतनी भी कमजोर स्टेबल करेंसी नहीं है कि एकदम से क्रैश हो जाए, लेकिन फिर भी मैं आपसे बहुत पहले भी कह चुका हूं कि भैया अब देखो फ्यूचर में हमें नहीं पता कि क्या होगा, इसलिए यूएसडीसी अभी एक तो हमारे पास बिल्कुल सेफ ऑप्शन बचा हुआ है, ठीक है। तो मेरी तो यही रिकमेंडेशन होगी कि भैया यूएसडीटी से थोड़ा सा दूरी बना के यूएसडीसी की तरफ हम जा सकते हैं। हालांकि अगर जिनका फंड यूएसडीटी के अंदर है तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, बस सेफ्टी के पर्पज से हमें इसमें आ जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप ये सारे ड्रामे देख ही रहे हो मार्केट में क्या चल रहा है और इनको किस तरीके से अभी घेरा जा रहा है यूएसडीटी वालों को, तो समझदार को इशारा ही काफी होता है। मैंने आपको कल भी कहा था, वैसे तो कल मैंने अपना चार्ट आपके साथ शेयर कर ही दिया था कि भैया जो Shiba Inu का bone token है, Shiba स्वैप का बोन जो टोकन है, उसके ऊपर आप ध्यान रखो, क्योंकि 50% के आसपास का पंप, वो भी पांच दिन के अंदर काफी बड़ी मायने रखता है। ये वाला चार्ट मैंने आपके साथ शेयर करा था और इसके जो सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो कल हमने अच्छे से डिस्कस कर लिए। तो बेसिकली अभी भी बहुत सारी रिपोर्ट्स आपको यही बताएगी और समझने वाली बात है, जब ऐसे टोकन्स जो कि मार्केट में इतने चर्चाओं में नहीं रहते लेकिन फिर भी वो 10-15 परसेंट पंप होते रहते हैं, इसके अलावा बड़े एक्सचेंजों पे वो लिस्ट नहीं हुए होते हैं, तो ऐसे कॉइन्स पर, ऐसे टोकन्स पर हमें थोड़ा सा ध्यान स्पेशली रखना चाहिए, क्योंकि कभी भी इनकी अगर कोई बड़ी लिस्टिंग की अपडेट आ जाती है ना तो ये काफी तेज पंप करते हैं, 30, 40, 50, 100 परसेंट तक पंप हो जाते हैं। और अभी भी आप टेक्निकली देखोगे तो यहाँ पर देखो, अभी भी देखो इसमें भी जैसे बताया गया है कि भैया एक फॉलिंग वेज बन रहा है, साथ ही जो इनका लीश टोकन है वो भी एक फॉलिंग वेज के अंदर चल रहा है और एक बुलिश डाइवर्जन हमें देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं इन दोनों टोकन्स पे आप नजर बना के रखना, जैसे ही कोई बड़ी अपडेट आती है लिस्टिंग से जुड़ी हुई, इसमें एक तगड़ी हाइप हमें अगेन देखने को मिल जाएगी। और बाकी टीए वगैरह सब कुछ मैंने कल के वीडियो में शेयर कर दिया है। आज के वीडियो मैंने ज्यादा लंबा नहीं करा क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट आई थी wazirx की तरफ से, जो कि मुझे लगा आपके साथ शेयर करनी चाहिए। और अगर आपको सारी पॉजिटिव अपडेट आज के दिन की देखनी है तो सेकंड चैनल पे जाके देख लेना, और अगर आपको अपना खुद का कॉइन बनाना सीखना है तो कल वाला वीडियो जाके देख लेना, ठीक है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये शॉर्ट अपडेट आपको पसंद आई होगी। मैं ज्यादा इस वीडियो में कोई डिटेल से बात नहीं करा, मैं इवनिंग में एक वीडियो लाने वाला हूं, उसको जरूर से देख लेना, काफी नॉलेजेबल वीडियो है वो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा। इवनिंग में अगर लेट हो जाएगा वीडियो तो मैं कल अपलोड कर दूंगा, तो ये ध्यान रख लेना। बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।